नमस्कार दोस्तों मैं विजितिवारी स्वागत है आपका हमारे यूटुब चैनल दा बुक सोसाइटी में जहां हम आज एक और किताब की शंग्रा शुरू करने जा रहे हैं किताब का कोड होगा बी एच आइई वन फोर फोर टोटल इस किताब में आठ उनिट होंगी और इन चैप्टर शुरू करें उससे पहले थोड़ी चीजे समझ लेते हैं ताकि चैप्टर को समझने में आसानी हो और किताब को समझने में भी आसानी हो देखो भाई अगर हम पूरे विश्व को देखेंगे तो हर देश का अपना इक इतिहास रहा है हर देश की अपने एक से होता है अगर हम अलग-लग देशों की बात करें तो अलग-लग देश अपने अपने इतिहास की सुरुवात के लिए एक मानक तिथी का एक मानक डेट का अध्यन करते हैं कि हाँ वही इस डेट से हमारा इतिहास शुरू हुआ है लेकिन बात यह आती है कि जह हम भारती इति इतिहास पर पूरी तरीके से विश्वास किया जाए ये चीज इस चैप्टर में हमें बताने वाला है इस चैप्टर में हमें यही चीज बताई जाएगी जैसा कि चैप्टर का नामी आप देख रहे हैं क्या है इतिहास क्या है तो आपको इस चैप्टर में यही पता चलने वा पता चलता है, इतना ही नहीं, हम उन चीजों के बारे में भी अध्धिन करने वाले हैं, जो एतिहासिक परंपराओं में लिखी गई हैं, सबसे पहले चैप्टर की एक प्रस्तावना शूरू होती है, और यह प्रस्तावना हमें कुल मिला कर यह बताना चाहती है, कि इस पूरे students को ये तो पता ही होगा कि इतिहास क्या है लेकिन फिर भी हम इहां describe करते हैं कि इतिहास क्या है तो अलग-अलग व्यक्ति इसकी अलग-अलग परिभाशा दे सकते हैं लेकिन फिर भी सबसे जो शुद्ध परिभाशा मानी जाती है वो ये मानी जाती है कि अब तक जितने भी के हिसाब से वर्णन करते हैं एक order के हिसाब से वर्णन करते हैं तो हम यह कहते हो इतिहास होता है i n i n sadi समय से पूर जितनी भी घटनाए गटित हुई है उन सबी घटनाव को जह हम क्रम वार थरीके से एक पर लिखते हैं कहीं पर उसे इकठा करते हैं तो वो चीज एतिहासी घटनाओं में आती है जो आज है वो कल इतिहास होगा और जो कल होगा वो परसो इतिहास होगा यानि कुल मिलाकर अगर हम साधान से साधान समझों में समझें तो इतिहास का अर्थ क्या है इतिहास का अर्थ के इतिहास की बात की जाए तो प्राचिन काल, मध्य काल और आधुनिक काल के इसाब से भारत का इतिहास बाटा जाता है जबकि कुछ इतिहासकार जो भारत का इतिहास बाटते हैं वो ऐसे बाटते हैं कि हिंदो काल, मुस्लिम काल और फिर ब्रिटिश काल तो यसे में अलग-लग लोगों की अलग-लग विचारधारा होती हैं और वो इतिहास को अलग-लग नजरियों से देखते हैं अब देखो हमारे चैप्टर की प्रस्तावना क्या कहती है हमारे जैप्टर की प्रस्तावना ये कहते है कि विश्व के अलग-लग देशों में जो है अलग-लग टाइम पिरेड पर इतिहास लेखन महत्पूर्ण हुआ जैसे कि जब हम उरोप की बात करते हैं तो उरोप में 12th सेंचुरी में यानिकी 12 शतावदी में इतिहास लेखन का कार्य शुरू किया गया वहाँ पर क्या हुआ यहूदियों से संबंदित इसाई धर्मों से संबंदित कुछ परंपराई थी उन परंपराओं के अप्रमारी कठा किया गया और उन्हें किताबों में लिखना शुरू कर दिया गया ऐसे में हिस्ट्री की वहाँ पर रचना होती है ऐसे में इतिहास को वहाँ पर केंद्रिय भूमी का प्रदान की गई होती है तो आप किसी भी देश का इतिहास पढ़ लो, शुरुवात जो होगी हमेशा वहाँ पे धरम से होगी, क्योंकि प्राचिंकाल में पूरे के पूरे विश्व में जो था धरम का वर्चस था, धरम का दबदबा था, ऐसे में शुरुवात धरम से होगी, और उसके बाद धीर-ध 19th century की बात की जाए, तो इतिहास के लिए क्रांतिकारी युग रहा है, कौन सी? 19th century, क्योंकि 19th century में, 19th century में इतिहास को किसी भी सब्वेता के केंद्य तत्य के रूप में देखा जाने लगा, कि भई ये सब्वेता है, तो वहाँ के लोग के कल्चर क्या था, वहाँ के लगी दबाके, और ऐसे में हम टेक्निकल रूप से थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ रहे थे, इसलिए में बहुत सारी सब्वेताओं का ग्यान भी होने लगा, तो इस प्रकार से अगर एक लाइन की बात की जाए, तो ये पता चलता है कि कोई भी सब्वेता जो थी, वो इत हैंगे उस सब्वेता का कोई इतिहास नहीं है, लेकिन जिस सब्वेता के बारे में कुछ ना कुछ चीजें मिलेंगी, कुछ ना कुछ सबूत मिलेंगे, कुछ ना कुछ साक्ष मिलेंगे, कुछ ना कुछ लिखा हुआ मिलेगा, तो हम कहेंगे वो सब्वेता क्या है, इतिह जैसे कि भारत की सब्वेता को बात करें तो भारत की सब्वेता को इतिहास कारों ने इतिहास वहीन सब्वेता बताया है यह बताया कि भारत का कुछ भी इतिहास नहीं है और इसको लेकर एक बहुत जादा बाद विवात बनता है उसका रीजन यह है कि भारते सब्वेता की ब्रिटिश इस ने भारते समाज को अपने कंट्रोल में कर लिया था तो ऐसे में उन्हें ये प्रियास किया कि भारते साहित की खोज करें भारत के उन इतिहासिक ग्रंथों की खोज करें जिससे उन्हें भारत के इतिहास के बारे में पता चल पाए लेकिन ब्रिटिश को शुरुआत में इस प्रियास में असफलता प्राप्त होती है वो भारत के इतिहास को नहीं जान पाते हैं परिणाम ये होता है कि वो क्या कहते हैं कि भारत की जो सब्वेता है वो इतिहास जिहीन है इसका अपना कोई इतिहास नहीं है ये समय के हिसाब से परिवर्ति तो ही है लेकिन इसके बारे में कोई भी एक ऐसा लॉजिकल गरंथ नहीं है जिससे लेखक दे किताब का नामता रास्तरंगडी इस किताब से हमें 12 शतावी तक के इतिहास का पता चलता है वो भी किसके काश्मीर के इतिहास के बारे में अब ऐसे में बहुत सारे इतिहासकार बहुत सारे पुरा तात्विद का मोश्ली ये मानना था कि भारत का अपना इतिहास पुरानी हैं तो ऐसे में मद्भेद उठते गए जब आप भारते संप्यता के प्राचिन इतिहास की बात करोगे तो ये पुराणों में मिलेगा आपको वेदों में मिलेगा माभारत और रमायर ग्रंथों का प्रियोग के जाता है लेकिन उससे पहले का जो इतिहास है क्या वो इतिहास कहीं पन्नों में दर्ध है क्या वो अभिलेखों में है क्या वो पूरा लेखों में है क्या वो इस्तम लेखों में है इस चीज की इतिहासकार जो है और जो पूरा तात्विद हैं ये मिलकर खोज कर रहे हैं लेकिन इन्हें कुछ भी पता नहीं चल पा रहा है ऐसे म भारत की प्राचिन सभ्यता को इतिहास विहिन सभ्यता करार दे दिया गया यानि कि एक्जामनर आप से कोशन पूछे कि प्राचिन भारते इतिहास की जो परंपरा है उसे इतिहास कारों ने इतिहास विहिन क्यूं कहा तो आप बताओगे प्राचिन भारती इतिहास के बारे में हमारे पास कोई भी प्रमाणिक स्थरोथ नहीं है, कोई भी एक ऐसा स्थरोथ नहीं है जो इस चीज़ को बारे में बता सके, इसलिए कुछ विद्वानों ने भारती प्राचिन जो है इतिहास को इतिहास धीन माना है लेकिन ऐसा नहीं है, कुछ लोगों ने इसके लिए अलग अलग तरीके से अब क्या है नहीं नहीं जागुता आई है नहीं टक्निक आई है, तो भारती इतिहास की प्राचिन सब्हेता को अब लगातार खोजा जा रहा है हाला कि सबसे पहले बार ये प्रयास जो है विलियम जोन्स के नेतरत में हुआ था लेकिन उसमें पूरी तरीके से सफलता नहीं मिली थी आगे चल कर कुछ जो लोग हैं वो ये कहते हैं जब भारत में प्रबोधन आया ग्यानोदय का यूग हुआ तो भारत में इतिहास की खोज हुई 19 सेंचुरी के बाद लगातार बहुत सारी कितावें मिली हैं और अलग-लग लोगों ने इसके लिए अलग-लग दिश्टिकोंड दिया है जैसे कि एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है जेम्स मिल जेम्स मिल ने किताब लिखिये दा हिस्ट्री ओफ ब्रिटिश इंडिया इसमें इन्होंने भारत के अतीत के संबंद में एक सर्वेक्षन करने का पहला प्रियास किया था यानि के आपसे ये का आजाए भारती इतिहास में के संबंध में भारती अतीत के संबंध में सरवेक्षन करने का पहला प्रयास किसने करा था वो व्यक्ति कौन था जेम्स मेल और इसकी किताब का नाम क्या था The History of British India उसने भारती में इतिहास को तिन टाइम पिरेड में बाटाया एक हिंदू सब्वेता एक मुस्लिम सब्वेता और विटिश आशन जिसमें उसने हिंदू सब्वेता को पिछड़ वी सब्वेता कहा है और तार की कहा है कि इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है और एक गतिहीन जिलता नहीं थी लोग वैसे ही परंपराओं में बंद कर थे आगे चल कर हीगेल जैसे जो विचारक थे इन्होंने भी इस मानेता को शिवकार कर लिया कि जो हिंदु सब बेताती वो पिछड़ी हुई है लेकिन इन लोगों को इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई इ हम ये के देते ही कि हा भी इस समाज का इत्यास इतना पुराना होगा लेकिन आगे चल कर जेम्समील जैसे प्राचवादियों के इस विचार का खंडन किया गया और भारते महाकाव्य को पड़ोगे, दो महाकाव्य हमारे, एक रमायड और, एक महाभारत, वेदों का अध्यन करोगे, पुराणों का अध्यन करोगे, तो इससे हमें भारत इतियास के बारे में पता चलता है, भाई, इससे हमें भारत के हजारों सालों के अतीत के बारे में पता चलता है आज बड़े पैमाने पर अभिलेक शास्त्र का उदय हुआ है जिसमें हम अभिलेकों का अध्यन करते हैं और आप सब गवता अभिलेक क्या हैं तो प्राचिन काल पे पत्रों में और धातों पर जो लेक लिखे जाते थे वो अभिलेक कहलाते थे आज बड़े प्यमाने पर खुदाईयों में ऐसे अभिलेक मिले हैं अभिलेकों से हमें मौरसमराज के बारे हैं पता चला है इसी प्रकार से मुद्रा शास्त जिसमें हम मुद्राओं का अध्यन करते हैं बहुत सारी खुदाईयों में टी लेके नीचे हजारों लाखों की संख्या में जो हैं सिक्के मिले हैं सब्तवहन राजाओं के बारे में प्राचिन जो इतिहास है वो हमें सिर्फ और सिर्फ किस से पता चला है सिक्कों से पता चला है और पुरा तत्व बड़े प्यमाने पर खुदाई कारे करवा रहे हैं जिनसे हमें बहुत सारी प्राचिन सभ्वेताओं के बारे में पर चला है जैसे कि हड़पत सभ्वेता के बारे में पर चला है भारत की तो अगर हम अभिलेकर शास्त्र का अध्यन कर रहे हैं, मुद्राशास का अध्यन कर रहे हैं, पुरातत्र का अध्यन कर रहे हैं, जो कि व पहुत सारे नाम यहां लिया जाते हैं यासे कि डीडी कौशामवी टीडी कौशामवी की बात कर लो चायए अन्नी मार्शवाद ही इतिहास कारोn की बात कर 누가 लो इन रिसर्च किये हैं भारत में इसके एक बहुत बड़ा योगदान दिया है भारती इतिहास के पुम्ति निर्म यह होता है कि एक कवी होगा और वो अपने राजा की प्रिशंशा में एक पूरी-पूरी किताब की रचना कर देगा जैसे कि हर्ष चरित जिसमें राजा हर्ष वर्धन के बारे में पूरी तरीके से लिखा गया था तो प्राचिन भारती इतिहास के सोतों को पढ़ोगे तो ज हमें पता चलता है कि कुछ लोगों का जो विचारे वो यह है कि भारत की सब्वेता जो है इतिहास भी हीन सब्वेता है गती हीन सब्वेता है इसका अपना कोई इतिहासिक साक्ष नहीं है लेकिन वर्तमान में जो बहुत सारी खोजे हो रही है इससे ये बास सिद्ध हो जात कि एतिहासिक परंपरा क्या है तो जब समाज अतीत के संबंद में किसी प्रकार का जब हम घ्यान धारण करते हैं तो एतिहासिक परंपराओं का सरजन होता है यानि कि किसी भी समाज के इतिहास के बारे में जब हम घ्यान धारण करते हैं ये सोचते हैं ये पता लगाते हैं कि प्रमपराओं को माननेता था तो हम एतिहासिक परमपराओं को निर्माड करते हैं, और यह समय और परिस्तियों के हिसाब से अलग अलग होती हैं। पहला तत्व यह होता है कि अतियत की घटनाओं का जो अधियन कर रहा है उस इतिहासकार की सोच क्या है। क्योंकि जिस इतिहासकार की जैसी सोच होगी वो इस इसाप से इतिहास को लिखेगा जैसे की एक इतिहासकार था बर्नियर बर्नियर वैसे एक यात्री था बर्नियर ने पताया बर्नियर ने ये बताया कि भारत की जो किशी थी वो बिल्कुल क्याती बकवास थी जबकि अन्य जो लेखा के वो कहते हैं भारत एक किर्षी प्रधान देश था, मुगल काल के टाइम पे वो यह बोला है भर्नियर कि भारत का जो किर्षी वे उस्ता है, वो बिल्कुल बेकार है, जो खेत है, वो दल्ल से बरे हुए, किसान दरिद्र है, जबकि वहीं अबुल फजल की किताब उसी टाइम पिरेड के बारे मताते हैं कि मुगल काल में टैक्स का जो बहुत बड़ा सुरोत था, वो किस से आता था, केवल ओकेवल किश्षी से आता था, तो ऐसे में न, पहली चीज ये बताती है, कि जब हम एतिहासिक परमपरा का अध्यन करते हैं, क्योंकि देखो जब भी हम इतिहास को बिना time order के विश्थित करेंगे बिना काल करम के विश्थित करेंगे तो पता है क्या होगा घटनाए होजपो जाएंगी घटनाए गडबड हो जाएंगी लेकिन हम एक time period के साफ से लें कि 7th century में यह हुआ 8th century में यह हुआ 9th century में यह हु जब हम किसी समाज के अतियत का ज्यान अरजित करते हैं ज्यान प्राप्त करते हैं तो क्या क्यलाती है इतिहासिक परंपरा क्यलाती है इतिहासिक परंपरा में हमें कितने तत्व मिलते हैं तीन तत्व मिलते हैं पहला कि इतिहास की घटना का वर्णन जो कर रहा है उस इतिहा को order wise किस प्रकार से setup किया गया है और तीसी चीज ये है कि जितनी भी घटनाएं हैं वो समाज की अवशक्ताओं के हिसाब से दर्जों नीचीए फालतों चीजों को इतिहास में नहीं लिखा जाता है तो इतिहासिक प्रमप्रा के घट जो तत्व होते हैं कितने तत्व होते हैं और वो समाज उन अवशक्ताओं को पूरा कैसे करता था तो इतिहासिक प्रमप्राओं में प्रमाडिक घटनाओं को दर्ज किया जाता है यानि कि जो चीजे प्रमाडिक हो चुकी हैं उनका वर्णन किया जाता है लेकिन कई बार इतिहास में कुछ घटनाएं ऐसी भी होते जिनका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं होता जिनके बारे में कोई भी प्रमाड नहीं होते तो ऐसे में जब हम एतिहासिक प्रमपराओं की बात करते हैं तो उसमें कुछ निश्चिक तत्व दिखाई देते हैं कुछ निश्चिक संकेतक दिखाई देते हैं जैसे ही कोई स समाज किसी बिंदू पर कैसे था, उस परंपरा के रिखवाले कौन थे, उस परंपरा में शाषक कौन था, उस परंपरा में वैपार कैसा होता था, साहित्य का निर्मार था या नहीं था, यानि कि लेखन परंपरा थी या नहीं थी, इसके साहिस साथ समाज था तो कैसा था, वोड़पा सब बेता में आप किसी क्या पढ़ोगे सबसे पहले कि वहां की लोग कैसे रहते थे, क्या खाते थे, क्या पीते थे, कौन शाशक उन पे शाशन करता था, इतना ही नहीं, हम ये भी अध्यन करने कोश्च कर रहे हैं, कौन सी धार्मिक परंपराओं को मानते थे, कै ये बताया जाता है कि भारती अतीत में जो अतिहासिक परंपरा हैं वो तीन परंपरां रही हैं पहली है पौराणिक परंपरा दूसरी है स्रमणिक परंपरा और तीसरी है चारण परंपरा जब हम पौराणिक परंपरा की बात करते हैं तो हम पुराणों का अध्यन करते हैं द प्रतिष्ठित कुल की वनशावलियों का अध्यन कर रहा है उन प्रतिष्ठित कुलों की वनशावलियों को लिख रहा है जिससे हमें प्राचिन सद्यों के इतिहास के बारे में पता चलता है तो पुराणिक परंप्रा क्या रही है श्रमिक परंप्रा क्या रही है और चारन परंप्रा क्या रही है ये बात आपको पता चल गई भई तो पराडिंग परंप्रा और स्रम्रिक परंप्रा दोनों में एक common चीज है कि दोनों में इना अपने अपने शाषकों की अपने अपने जो बड़े-बड़े उपासों बड़े-बड़े जो गुरु रहे हैं उनकी प्रिशंशा में ही लेख लिखे गए हैं जब आप पुराणों का अध्यन करोंगे तो राजा ने यह किया राजा ने वह किया, अफ़लाना की, अडिम का किया यह सब लिखा होता है जब कि हम श्रम्निक परंपराओं के बात करेंगे तो हम बौद्धों के विशे में, जैनों के विशे में केवल पॉजिटिव चीजे पड़ेंगे और कोई भी समाज सिर्फ पॉजिटिव नहीं होता उसके कुछ निगेटिव भी इंपैक्ट्स होते हैं क्योंकि हर सिक्क्ये के दो पहलू होते हैं एक सकरात्मक और एक नकरात्मक तो हमने देखा कि जो पॉरणनेक परंप्राइं हैं उसमें जो सिर्फ सकरात्मक लिखी गई हैं समाज पर उसका क्या नकरात्मक प्रभाव पड़ा इसके बारे में हमें कुछ भी पता नहीं चलता क्योंकि जब हम बात करते हैं इस राजा ने बहुत अच्छा किया तो फिर आज गरीबी क्यों हैं ऐसे लोजिकल प्रश पराणिक, श्रम्णिक और चारण आगे चैप्टर में जो बताया गया है वो यह बताया गया है कि प्रारंबिक भारत में अगर हम अतीत के प्रती दिष्टिकोंड देखें तो उसका अध्यनम कैसे करें जो हमारा श्रुवाती भारत है उसमें अतीत के प्रती कितने इतिहास को पढ़ते वे ना हमें दो चीज ध्यान रखने चीए कि इतिहास जो है वो imagination पर अधारित हो सकता है और नहीं भी इतिहास कल्पनाओं पर अधारित भी हो सकता है और नहीं भी क्योंकि कोई चीज मिली तो उसके लिए इतिहास का पुरा तात्वित क्या करेंगे एक imagination करेंगे यह चीज इसलिए शायद use होती होगी और वो ऐसे बता देंगे like that मैं आपको बताता हूँ जैसे मानलो कोई एक छेत्र है पुईत्र के से भुस्कलन में नीचे दब गया आप क्या होगा वहां से मानलो कुछ किताबे मिली कुछ बच्चे मिले तो वह यह बोल लें कि वह कलपनाओं से भरा भी हो सकता है और हो सकता हो कलपना से ना भरा हुआ हो दूसरी बात हमें देखना चाहिए कि इतिहास लिखने वाले के दिश्टिकोंड क्या है वो किन चीजों को वरिता दे रहा है और किन चीजों को वरिता नहीं दे रहा है क्योंकि अगर आप एक ह सोच से इतिहास का अध्यन करोगे तो आप इतिहास का अध्यन कर लोगे आप कोश्ण का तो अंसर दे दोगे लेकिन आपके अपनी कोई सोच नहीं बन पाएगी आप एक ना अंध भक्ती की रहा पर चल सकते हो आप ना गलत को गलत और सही को सही नहीं क्या पाओगे तो अतीत जब अद्यास कार है तो इतिहास का इस्तिमाल, जब हम इतिहास का अध्यन करते हैं, इतिहासिक परंपराओं का अध्यन करते हैं, तो हमें कुछ चीजे ध्यान में रखने चीए, पहली चीज, कि इतिहास का इस्तिमाल किसले किया जा रहा है, तो मुश्टले आप हिस्ट्री का अध्यन करोगे ना स सत्ता का प्रयोग कर रहा है अधिकांस आर्मिक इतिहासिक साक्षियों में हमें यही पता चलेगा दूसरी चीज यह है कि जो कम्यूनिटी है वो किन परंप्राओं को फॉलो कर रही है तीसे चीज हमें यह ध्यान रखना अध्यन करना चाहिए कि इतिहास का मतलब सिर्फ यह न तो हमें इससे प्रया सलता है कि इतिहास कितना पुराना है पांचवी चीज यह है कि जब हम इतिहास में विचारों का अध्यन करते हैं घटनाओं का अध्यन करते हैं तो हमें उसका एक समय भी सैट करके रखना चीए कि जैसे पहली शताबदी में यह शाशक यहा था तो उस तो पौरानिक परंपराएं रही है और श्रम्निक परंपराएं रही है और चारक परंपराएं रही है लेकिन जब इन परंपराओं के अंदर हो गहराई से हम अध्यन करते हैं तो हमें समाज के बारें पता चलता है जैसे कि पौरानिक परंपराओं से हमें पतालता है कि सुरु प्रजा से भेट वसूल करता था जब आप प्राचीन समय में शुरुवात करोगे तो देखो प्राचीन समय में पहली बात तो कोई राजा था नी शुरुवात होती है एक व्यक्ति से जो कि एक कभीले का सरदार होगा फिर वन्षाधारित व्युस्था शुरू हो जाएंगी स यह बहुत ज़्यादा विक्सित हो जाएंगे बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएंगे और यह लोगों से राजस हो यानि कि टैक्स की वसूली करने शुरू कर देंगे ऐसे में जब हम इतिहासिक प्रमपराओं का अध्यन करते हैं तो अलग-लग लोगों का कुछ इतनी पुरानी है कि मोश्टली सब्विता हैं जो हैं उसके जो ग्रंत है वो नश्ट हो चुके हैं और जो हैं तो बहुत कटिन भाषा में जिने पढ़ना बड़ा मुश्किल है जैसे जब आप किष्टिनीटी की बात करोगे तो उसका अपना एक सन है उसके बारे में यह है यहां बही यह एक इशू का इतिहास यहां से शुरू होता है और यहां पर खतम होता है इसलामिक परमपरा का अध्यन करोगे तो आप पैगंबर साहब से जो है शुरूआत करोगे और उसके बाद अब तक का अध्यनाप कर सकते हो लेकिन जब आप सनातनी परमपरा का अध् यह इस्टेबलाइश्ड हुई थी, तो ऐसे में लोग सब जानते तो हैं, कि भारत का और सनातनियों का इतिहास सबसे पुराना है, लेकिन वो इस पर विश्वास करने के लिए तयार नहीं, किसी भी तरीकी से इसे जुठलाने की कोशिश की जारी है, तो धर्मों के संस्थाप होती है, इन लोग, एक परलोग, इन लोग में इस संसार की बात की जाती है, परलोग में स्वर्ग, नर्क, ऐसी चीजों की बात की जाती है, तो ऐसे में जब एतिहासिक परंपरा का अध्यनम करते हैं, तो हमारे साब ने बहुत सारी देश्टिकोन आते हैं, जिससे कई बार पता है क्या होता है विचारों में भिनिता प्यादा हो जाती है कई बार मन में आशंका आ जाती है क्या यार ये चीज़े हो भी सकती है ये नहीं हो सकती है शिक्षा कैसी थी नगरिय परमपरा कैसी थी विभिन मतों का संपरदाय कैसा था ये सारी चीज़ों का अध्यनम करते वक्त हमें अपना धिमाग भिल्कुल खुला रखना चाहिए और अलग-लग तरीक से अलग-लग सोचना चाहिए तो चीज़ों देखो समझ में आ रही है तो comment box में comment जरूर करिए इसके लाबा देखो दो तरीके होता है पढ़ने और पढ़ने के पहला तरीका यह होता है कि बच्चों खुश किया जाए और असान असान तरीके से गुम्रह किया जाए दूसरा तरीका यह होता है कि हम BA final में है इसके बाद हमें graduation की degree मिलेगी और हम graduate हो जाएंगे शिक्षित हो जाएंगे सनातकी हो जाएंगे तो ऐसे में हमें यह चीज़े जो हैं कठिन चीज़े हैं और इन्हें में कठिन तरीके से बढ़ना चीए हमें शब्दों को ग्याना चीए और जो देखो मेरे पढ़ाने की त लगा है तो इसलिए आप हमारे channel पर पढ़ोगे तो आपको ये चीजिः धेहन रखने है लेकिन वह कॉलिटिव पढ़नी इस है इस चीज़ का भाई ध्यान रखना है आगे ये पढ़ने वाले इतिहास सता इसके विभिन वेथीन सोरोपों के बाताओ तो जो हम अतीत का अध्यन करते हैं भारत के तो हमने बात कर ली कि हम एक word यूज़ करते हैं इतिहास और एक word यूज़ करते हैं पुराण इतिहास का मतलब हम समझ चुके हैं कि ऐसा हुआ है, तो क्यूं हुआ है, कैसे हुआ है, किस ने किया है, और आज इसका क्या प्रियोग हो सकता है इतिहास इसके अलावा एक बहुत बड़ी चीज़ है, इतिहास हमें ये सबक देता है कि अगर प्राचीन काल में कोई चीज की गलती हुई है तो उसे हम आज ना दो रहें इतिहास हमें यही बताता है कर प्राचीन काल में कोई चीज अच्छी रही है तो उसे हम आगे भी लेकर चलना चाहिए जबकि हम पुराणों का अध्यन करते हैं तो पुराण का मतलब है पुरातन, मतलब जोची पुरानी रही हो इस समय में प्राचीन समय की कहानिया मिलती है, प्राचीन समय की घटनाई मिलती है बहुत सारे मिथक मिलते हैं मिथक मतलब होता है बहुत सारी चीज़े ऐसे मिलती है जिन पर मतलब हो सकता है उस समय वो सच हो लेकिन आज की टाइम पर उसे हम जूट समझते हैं पौराणिक ग्रंथों समय में वंशावलियों के बारे में पता चलता है उस समय के जुड़े अनुष्ठानों के बारे में पता चलता है देवी देवताओं के इतिहास के बारे में पता चलता है इतना ही नहीं उनको कौन-कौन लोग फॉलो करते थे उसके बारे में पता चलता है हर वेद को पढ़ने के बाद आपको ये पता चलेगा कि समाजिक परंपराओं में किन किन चीज़ों को कैसे कैसे फॉलो किया जाता था जैसे कि सबसे जो पुराना वेद है वो हमारा रिगवेद है तो इस प्रकार से वेद, रिगवेद, ब्राहमण ग्रंत इन समय हमें नायकों के संबन में यानि की राजाओं के और सेनापतियों के संबन में मंत्र और व्याक्यानों के बारे में पता चलेगा तो ऐसे में मुद्द ये उड़ता है कि इन वेदों की उत्पति कब हुई अगर हुई तो किस ने करी और अगर किस ने करी ये तो वो बंदा कौन है और उसने समाज को कैसे देखा इन सब पर लगाता राज भी खोच शुरूई है जातर जो इतिहासे वो नायकों की प्रशाष्टी संबन दिया प्रशाष्टी का मतलब होता है कि इस प्रकार से रिखा कि उसमें राजा की प्रशनशाई की गई है कि हमारा राजा ऐसा है हमारा राजा वैसा है साधान जनता के बारे में इतिहास में कुछ ही पता चलता है नहीं ठीक है आगे जो चीजे बताए गई वो यह बताए गई है कि क्या ही दो में हम क्या पढ़ा था इक में हमने क्या प शंशियों का अध्यन करो, तो यह साई चीज एक दूसरे से आपको जुड़ोई मिलेंगी, इनसे में एक दूसरे की प्रमपरा पता चलेगी, जैसे आप बौध्रम जैंद्रम का अध्यन करो, तो जब आप बौध्रम जैंद्रम की किताबों का अध्यन करोगे, तो आपको सिर मुर्त रूप की बात करते हैं, तो इतिहास के जब मुर्त रूप की बात करते हैं, तो देखो, मुर्त रूप का मतलब है कि वो चीजें, जो हमें बिलकुल सही तरीके से सही विवरन दे रही हैं, जिसके लिए एक बहुत धिक चीजों का प्रियोग किया गया है, हमें उसके ब के बारे में पता चलेगा उस समय की भाषा के बारे में पता चलेगा उस समय की रीतिरी वाजों के बारे में पता चलेगा और हमें यही पता चलेगा कि एक राजा का दूसरे राजा से अगर संकर्श होता था तो क्यूं होता था अब बहुत सारे अभिलेक मिलें खुदाईयों को अध्यन करते हैं तो हमें बहुत सारे जो हैं ऐसे शिलालेख मिलें जिससे पता चलता है कि श्रिलंका में किस प्रकार से जो है बौत ध्रम फैला जैसे कि एक किताब है दीप वंश एक किताब है महा वंश जिसमें हमें बहुत के इतिहास और श्रिलंका में बौत ध्रम के जिससे हमें मॉण समराज के बारे में पता चलता है अब जो ये इतिहासिक लेखनिया है ये जो कितावे हैं इसमें अलग लग तरीगे से अलग लग चीजे लिखी गई हैं जैसे कि संध्यकर नंदिन के एक किताव है रामचरित जिसमें हमें पता चलता है कि एक भूमी धारी जो वर्ग है वो किस प्रकार से विद्रो करता है यानि कि समाज में पहले विद्रो की भावना भी थी तो अब तक हमें यह पता चलता है कि इतिहास से हमें वंशावलियों के बारें पता चलता है समाजिक सांस्कितिक परंपराओं के बारें पता चलता है सोसाइटी कैसे विच नेतिक और आर्थिक रूप से अध्यन करते हैं, तो हम समाज में ये देखते हैं कि समाज किस प्रकार से था, क्या समाज में कुल, मतलब वंशे प्रणाली थी, या एकल प्रणाली थी, समाज अपनी पहचानी के लिए अपने पूरुजों से अपने आपको कैसे जोडता था, स कई बार उत्र आदिकार के लिए क्या हुआ था, युद भी हुआ था, समाज का अध्यन करते वक्त हम ये भी देखते हैं, समाज की अर्थवस्ता किन चीजो पधाईती, जैसे किष्टी करते थे लोग, और अगर खेती करते थे, तो सामुही करते थे, या एकल करते थे, हमे यानि कि एक शाषक को प्रमारित कौन करता था, मुख्या, माफ कीजियेगा, जो पुरोहीत होता था, यही पुरोहीत आगे चल कर क्या हो गए, सत्ताधारी हो गए, यह पुरोहीत आगे चल कर जाती वज़ता में सबसे उच्छों गए, जिने ब्रहमणा आज कहा जाता है, और आगे चलकर जो भूमीदान थे वो उन सेना पत्यों को भी दी जाने लगे जिन्होंने आगे चलकर छेतर जीतने शुरू किये। तो ये तो समाजी व्यवस्था थी, राजनीती व्यवस्था की बात करोगे तो सबसे पहले कविलाई समाज शुरू होगा, फिर दीदरे करके समाज शुरू होगा और फिर दीदरे करके एक राज व्यवस्था शुरू होगी, फिर दीदरे करके समाज जो है वो डेमोक्रेटि democratic रूप से आगे बढ़ेगा लेकिन जो democracy है वो modern history में है हम यहाँ पर प्राचिन history की बात कर रहे हैं फिर हम यह भी देखते हैं कि उस समय को जो राजा था वो राजस्व का प्राप्ति कैसे करता था किर्सी पर tax लगता था तो कितना लगता था जिसकी चर्चा अगले चैप्टरों में की जाएगी इसके साइस साथ हम यह भी अध्यन करते हैं कि समाज किस प्रकार से था समाज आखे ठक था यानि कि शिकारी समधा है था घुमन्तू था एक स्थान से दूस स्थान पर घुमता था या स्थाई जीवन व्यतित करता था ठीक है बई तो अगर हम किस चेत्र की समाजिक आर्थिक और आजनितिक प्रंपराओं का अध्यन करेंगे तो हमें इन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा तो समाजिक व्यूस्ता का अध्यन करते हैं तो हम यह देखते हैं कि प्राचिनकाल में समाज कभीलाई समाज था और धीदरे करके राजवयुस्ता युत्पत्ती हुई तो कुल मिलाकर इतिहास का अध्यन करते हुए हमें इन सभी चीजों का ध्यान रखना चाहिए जिसे हम विचारात्मक चिंतन कहते हैं क्योंकि इतिहास का अध्यन आप सिर्फ लाइन से पड़ोगे और सिर्फ और सिर्फ इस से पड़ोगे कि हमें कोश्ण कैंसल लिखने हैं तो आपकी एक नई विचारतारा का उध्यन नहीं हो पाएगा इतिहास को पड़ते वक्त हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि इतिहास कार जो है वो इतिहास को कैसे प्रस्तुत करना चाता है जैसे कि आप ब्रहमणी एक ग्रंथों का अध्यन करोगे तो वो एक अलग विचारों को प्रस्तुत करती है जबकि जब हम बौद और जैन ग्रंथों का दिन करते हैं तो अलग विचारों को प्रस्तुत करती है तो ऐसे में हमें ये देखना चाहिए कि वो उस किन समाजिक परिस्तितों में ग्रंथ लिखे गए थे उस समय कि समाजिक परिस्तितियां क्या थी उस समय सिच्वेशन क्या थी कि कि सिच्वेशन के हिसाब से समाज बदलता है लोग के हिसाब से इतिहास बदलता है समाज की जो प्रथाएं हैं वो इतिहास में परिवर्तन लाती हैं तो ये सब चीज़ा हमें ध्यान रखनी चीए, चैप्टर यहीं फिनिश होता है, आगे चैप्टर का सारांश है, चैप्टर से एक कोशन जरूर आना ही चाहिए, और आई होप सो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आपको ये पढ़ा चलिया होगा, कि इतिहास क्या है, और प